तो इस वक्त एक बड़ी खबर आपको बता दें कि विधायक टी राजा को पुलिस ने फिर से गिरफ्तार कर लिया है। इस वक्त की सबसे बड़ी अपडेट, हैदराबाद पुलिस ने t raja singh को गिरफ्तार किया है। एक बार फिर से उनकी गिरफ्तारी हुई। गिरफ्तारी से पहले टी राजा का वीडियो भी सामने आया और उसमें कहा कि मैं किसी से डरता नहीं हूं। इस वीडियो में टी राजा ये कहते हुए सुनाई देंगे कि मैं किसी से डरता नहीं हूं। और अब इस वक्त की ये बड़ी अपडेट है कि टी राजा को एक बार फिर से पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। जहां हैदराबाद में AIMIM के विरोध के चलते सुरक्षा व्यवस्था को बढ़ाया गया, अब आपको यह बता दें कि विधायक टी राजा की गिरफ्तारी एक बार फिर से पुलिस ने कर ली है। हैदराबाद पुलिस ने t raja singh को गिरफ्तार किया है और इससे पहले Zee News पर आपने वो वीडियो देखा था जिसमें मैं किसी से नहीं डरता हूं ये कह रहे थे टी राजा, और अब उनकी एक बार फिर से गिरफ्तारी हुई है। हालांकि आपको यह भी बता दें कि हैदराबाद पुलिस हाईकोर्ट गई थी, जो लोअर कोर्ट ने बरी किया था, उसके बाद उसी फैसले को लेकर हाईकोर्ट जाती है हैदराबाद पुलिस। लेकिन उससे पहले अभी आपको बता दें कि t raja singh को एक बार फिर से गिरफ्तार किया जा चुका है। इससे पहले जो वीडियो सामने आया था टी राजा का, उसमें वो ये कहते हुए साफ तौर पर दिखते हैं, सुनाई दे रहे थे कि मैं किसी से डरता नहीं हूं। और अब ये तस्वीर जो हम आपको दिखा रहे हैं अब से थोड़ी देर पहले की है, जिसमें t raja singh को पुलिस ने एक बार फिर से गिरफ्तार कर लिया है। जब से उन्हें रिहा किया गया कोर्ट की तरफ से, उसी के बाद से जगह जगह प्रदर्शन हैदराबाद में देखने को मिल रहे हैं, विरोध दर्ज किया गया और AIMIM की तरफ से जिस तरह से लगातार इसे लेकर विरोध हो रहा था, उसी के मद्देनजर सुरक्षा भी बढ़ाई गई थी। चार मीनार के आसपास भी सुरक्षा व्यवस्था को दुरुस्त किया गया। ये बड़ी अपडेट हमने आपको दी, लेकिन फिलहाल इस खबर से जुड़ी इस वक्त की सबसे बड़ी जानकारी है कि t raja singh को एक बार फिर से पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। एक और बड़ी खबर इसी बीच आ रही है, मैं किसी से डरने वाला नहीं हूं। ये आपको बताएं, तेलंगाना पुलिस Owaisi की कठपुतली है, ये टी राजा ने कहा। गिरफ्तारी से पहले जो वीडियो जारी हुआ था जिसमें टी राजा ये कह रहे थे कि मैं किसी से डरता नहीं हूं, ये भी उन्होंने उसमें कहा था कि पुलिस Owaisi की कठपुतली है, मैं किसी से डरता नहीं हूं। तेलंगाना पुलिस Owaisi की कठपुतली, ये कहना है टी राजा का अपने इस वीडियो संदेश में। और ये भी बताया कि मैं किसी से डरता नहीं हूं, क्योंकि जब कल गिरफ्तारी हुई थी उसके बाद वो रिहा हो जाते हैं और उसके बाद फिर जब ये वीडियो आता है तो उसमें वो ये साफ संदेश देने की कोशिश एक तरह से Owaisi को ही सीधा कर रहे थे कि वो किसी से डरते नहीं है, क्योंकि Owaisi और उनकी पार्टी लगातार इस पूरे मामले पर विरोध कर रहे हैं। और अब एक बार फिर से t raja singh की गिरफ्तारी की तस्वीरें आप देख रहे हैं।
पुलिस पे पत्थर मारने वालों को खुलेआम असदुद्दीन Owaisi छुड़वा रहा है, तो यहाँ की पुलिस असदुद्दीन Owaisi के हाथ की कठपुतली बन चुकी है। खुलेआम दिख रहा है, खुलेआम नारेबाजी, खुलेआम प्रदर्शन, खुलेआम पत्थरबाजी, मंदिरों को तोड़ा जा रहा है, टारगेट किया जा रहा है, हिंदुओं के घरों पे पत्थर मारा जा रहा है। नो FIR, no arrest. क्या हो रहा है तेलंगाना में? आज जो तेलंगाना का जो वातावरण खराब हुआ उसका कारण raja singh नहीं, मुख्यमंत्री का बेटा केटीआर और तेलंगाना राज्य का होम मिनिस्टर महमूद अली है, ना कि raja singh है। बाकी की रही आगे की बात, जो लीगली जो फाइट होगी वो लीगली मैं फाइट करूंगा और भारतीय जनता पार्टी से मुझे सस्पेंड किया गया है। मैं उनको एक्सप्लेन कर लूंगा कि मैंने किसी मजहब को टारगेट नहीं किया, मैंने व्यक्ति को टारगेट। अगर इसका कार्यक्रम रद्द होगा तो बीजेपी की फायदा होगा, अगर इसका कार्यक्रम सक्सेस होगा तो टीआरएस को और एमआईएम को फायदा होगा। तो एमआईएम और टीआरएस ने मिलके ये फालतू मुनव्वर फारूकी का प्रोग्राम सक्सेस करवाया। कार्यक्रम से पहले मैंने कहा था कि अगर इसका कार्यक्रम होगा तो एक कॉमेडी शो मैं भी करूंगा 22 तारीख के दिन। कार्यक्रम उसका हुआ तो 22 तारीख के दिन मैंने एक कार्यक्रम किया फारूकी को ले लेकर। टोटली टारगेट मेरा फारूकी की था, फारूक था। लेकिन दुर्भाग्य देखिए कि कुछ दूसरे लोग हमारे पैगंबर के ऊपर इन्होंने वीडियो बनाया, हमारे मोहम्मद के ऊपर इन्होंने कॉमेडी की, इस प्रकार से कुछ लोग फोकस कर रहे। तो मैं उनको कहना चाहूंगा ना, उस वीडियो में मैंने आपके मोहम्मद पैगंबर का नाम कहीं पर भी नहीं लिया। मेरा टारगेट कोई और और मैंने कॉमेडी किसी और पे की, लेकिन तुम लोग हमारे ही ऊपर इन्होंने गाली दी, हमारे ही ऊपर इन्होंने कॉमेडी की। अगर तुम लोग समझते हो तो मैं उसका कुछ नहीं कर सकता हूं। बाकी की रही कोर्ट की बात, वो तो मैं कोर्ट ने मुझे पर्सनल बॉन्ड दिया सो मैं छूट कर आया। लेकिन पिछले 2 दिनों में कितना हाहाकार ये लोग मचा रहे ओल्ड सिटी में, दंगा फसाद कर रहे, पुलिस की गाड़ियां फोड़ रहे, तन जुदा यानी सर तन से जुदा, इस प्रकार से ये तालिबान नारे वो लोग लगा रहे। तो मैं जो लोग नारे लगा रहे, मैं आज पुलिस प्रशासन से पूछना चाहूंगा कि कितने लोगों के ऊपर आपने एफआईआर किया जो खुलेआम मेरी गर्दन काटने की बात करते हैं, कितने लोगों को आपने अरेस्ट किया? ये कांग्रेस का नेता राशिद कहां पर छुपा हुआ है, क्यों उसके ऊपर एफआईआर नहीं की गई? मैं आज पुलिस प्रशासन से पूछना चाहूंगा और महमूद अली होम मिनिस्टर से पूछना चाहूंगा कि क्यों क्या हमारी गर्दन क्या बकरे की गर्दन है? क्या हम हमारी गर्दन ऐसे ही कटवा दें? हम क्षत्रिय हैं और हम सर काट भी सकते हैं, देश धर्म के लिए सर कटा भी सकते हैं। और ये raja singh की गर्दन कोई बकरे की गर्दन नहीं है जो आए काट दे। हमारे ऊपर जो छुरी उठेगी ना हाथ रहेगा ना गर्दन रहेगी। ये raja singh का चैलेंज है। और रही जो कोर्ट को हम जो जवाब देना है, पुलिस को जो जवाब देना है, हमने लिखित रूप में दिया है। साथ ही साथ आज असदुद्दीन Owaisi जो कि पार्लियामेंट मेंबर है, आज कम्युनल वायलेंस कराने में असदुद्दीन Owaisi का पूरा हाथ है। जो लोग पत्थर मार रहे हैं, जो लोग सरकार, अभी मुझे सूचना मिली है कि आज या नहीं तो शाम में या नहीं तो अर्ली मॉर्निंग पुराने पुराने केसों को जोड़कर मुझे अरेस्ट कर सकती है पुलिस, क्योंकि कल मुख्यमंत्री कार्यालय में मीटिंग हुई और मुख्यमंत्री जी को भी अब ईगो आ गया कि किसी भी हालत में raja singh को जेल में डाला जाए या तड़ीपार किया जाए या पीडीआर डालकर उसको जेल में रखा जाए, ऐसी योजना चल रही है बोलकर मुझे इंटीमेशन आया। तो मैं मुख्यमंत्री जी को बताना चाहूंगा, ना हम गोली से डरते हैं, ना हम फांसी से डरते हैं।
और मेरे सहयोगी जितेंद्र शर्मा अब हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जितेंद्र, अभी लेटेस्ट जानकारी क्या है वहां पर, क्योंकि टी राजा को फिर से गिरफ्तार किया गया है, उन्हें कहां ले जाया गया, ये जानकारी दीजिए पहले।
देखिए प्रयोजी, मैं इस समय नामपल्ली कोर्ट के बाहर खड़ा हूं। ये आप पीछे आप देख सकते हैं कि Nampally metropolitan criminal court complex है। नाम t raja singh को उनके घर से जब गिरफ्तार किया गया है तो उनको इसी अदालत में उनको लेकर के आया जाएगा। ये बात भी मैं आपको बता दूं कि आज t raja singh ने सवेरे एक वीडियो जारी करके और जो दो नोटिस उनको भेजे गए थे हैदराबाद पुलिस की तरफ से CRPC 41 के तहत, उसमें उन्होंने आशंका जाहिर कर दी थी कि आज उनको किसी ना किसी बहाने से गिरफ्तार कर लिया जाएगा, क्योंकि जो दो नोटिस उनको भेजे गए थे उनमें से एक मामला फरवरी का था और दूसरा मामला अप्रैल में दर्ज हुआ था।
जी
लेकिन जिस तरह से t raja singh को हेट स्पीच के मामले में कुछ दिनों पहले गिरफ्तार किया गया था, अदालत।
ठीक, जितेंद्र मैं आपके पास फिर से आऊंगी और आपसे सारी जानकारी डिटेल में लेंगे।